नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका breaking news इंडिया में राजिस्तान राज और दिल्ली कैपिटल के बीच आइप्रेल सीजन बारा का चालिसवा मुकाबला आठ बज़े से जैपूर के सवाई मांसिंग स्टेडियम में खेला जाएगा अपने पिछले मुकाबलों में पांच व जन्यवार को कोचला के मैदान पर किंग्स इलेवन पंजाब को पांच रिकेट जहरा कर अंक तालिका में तीसरा इस्तान हासिल कर लिया दूसरी और राजिस्तान ने भी मुंबाई इंडियन जैसी मजबूर टीम बोराया इस्टीव स्मित ने कप्तानी पारी केल कर मोर्चे से अगवाई की स्मित के राजिस्तान राजिस्तान का कप्तान बनते ही इनके बन्ले से रन भी निकलने शुरू होगा मुंबाई के खिलाफ उन्हों ने नाबाद की पारी खेल कर एक दो बासट रनों के लच्च को हांसिल खर लिए राजिस्तान नौ मैचों में तीन जीट चाहर के साथ 6 अंकों के सारे तालिका में सात्यों नंबर पर है प्ले आफ में पहुंचने की अपनी उमीडों को जिंदा रखने के लिए टीम को अब बाकी बचे सभी मैच जीतने होंगे ने कप्तान इसमित के साथ राजिस्तान डाल गेरेलू हालात का पूरा प्वाइदा उठान चाहेगी आलाकि टीम को सलामी बल्लेबाद जौद बटलर की कमी खलेगी आंजिक की रहाडे को खराब प्रदर्शन के कारण कफ्तानी से हटाया गया और सलामी बल्लेबाद के रूप में उनकी जगह राहुल त्रिपार्टी को उतारा जा सकता है त्रिपार्टी ने संजू सैंसेन और रियान पर राक का प्रदर्शन भी अच्छा रहा है डेट ओब्रों में गेंबादी जरूर चिलता का सबस है जोफरा अर्चर अल्लेग इस्पिनर श्रियाग गोपाल को छोड़कर कोई गेंबाद लगातार अच्छा प्रदर्शन नहीं करता है बात करें दिल्ली कैप्टल्स की तो इस सीजन में शांदार प्रदर्शन कर रही दिल्ली ने भी अपने पिछले मैच में फिरो शाख पोटला मैदान पर किंग 11 पंजाब को पाच विकेट से मात दी दिल्ली इस समय 10 मैचों में 6 जीत और 4 हार के साथ 12 अंकों की बदालत तीसरे नंब प्रमशा 56 और नाबाद 58 रनों की पारी खेल कर टीम की जीत में एम भूम का निभाई थी गेनबाजी में टीम को अपने स्टार गेनबाज क्यागिसोर अबाड़र से काफी उमीद होंगी जो अब तक कि किस विक्तों के साथ गेनबाजी की सूची में शीष्ट पर चल रहे ह उनके अलावा संदीप लामी चाने पर भी सबकी नजरे ठीकी रहेंगी जिन्होंने पिछले मुकाबले में तीन विकिट चट्काय थे वे पांच मैचों में आठ विकिट ले चुके हैं दिल्ली के पास मजबूत बल्ले बाजी क्रम है तलामी बल्ले बाज शिखरदवन ने इशान शर्मा, इस्पिनर संदीप लामी चाने, अमिश मिश्रा और अच्छर पटेल भी अच्छर प्रदर्शन कर रहे हैं एक और जीत दिल्ली के लिए प्रवेश का माद प्रशद करेगी और इसके लिए वो कोई कसर नहीं छोड़ेंगे बात करें आज के मैच की तो दिल न्यूज अपडेट से बने रहने के लिए हमारे चैनल ब्रेकिंग न्यूज इंडिया को सब्सक्राब करना ना भूलें धन्यवाद